वैसे तो मनाली और मनाली के आसपास घूमने की काफी सारी जगे हैं, पर जोगनी वाटरफॉल की बात ही कुछ और है। यह 7,850 फीट के हाइप पर है। और यह कहना गलत नहीं होगा कि जोगनी वाटरफॉल हिमाचल का सबसे खूपसूरत वाटरफॉल है। जोगनी वाटरफॉल का ट्रेक मनाली से 2 किलोमीटर दूर वशिष टेंपल से स्टार्ट होता है वशिष टेंपल तक आप टेक्सी ले सकते हैं या कुर ड्राइब करके जा सकते हैं पेट पार्किंग आपको वशिष टेंपल के पास ही मिल जाएगी जिसका चार्ज है 100 रुपे पर आर और ये चार्ज आप नेकोशीट भी कर सकते हैं यहाँ पर 3-4 पार्किंग है और हमें अपनी कार पहले पार्किंग में ही पार्क कर दी यहाँ से वशिष टेंपल 5-10 मिनिट के वौकिंग डिस्टिंस भरी है भगवान शिरी राम के गुरू वशिष जी का 4000 साल से भी पुराना मंदिर है इसी मंदिर के नाम पर इस गाउं का नाम वशिष है वशिष गाउं से ही आपका ट्रेक स्टार्ट होता है और पहले 5 मिनिट आपको गाउं से ही होकर निकलना पड़ता है यहाँ पर आप कुल्लू कल्चर की जलक भी देख सकते हैं रास्ते में आपको छोटे-छोटे वाटरे स्ट्रीम मिलते रहेंगे जोगनी वाटरफॉल का ट्रेक एक easy to moderate ट्रेक है यह ट्रेक 4 किलो मीटर के अराउंट है और इसके लिए आपको 45 मिनिट या 1 गंटा लग जाएगा बच्चे हमारे साथ हैं तो हम मानके चल रहे हैं कि हमें 1.5 गंटा भी लग सकता है देदार के बड़े-बड़े पेड इस ट्रेक को बहुत ही खूबसूरत बना देते हैं और अगर आप यहां आ रहे हैं तो गंदगी ना कलाएं हम जब भी ट्रेवल करते हैं तो अपने साथ सिंगल यूज प्लास्टिक बॉटल कभी केरी नहीं करतें और अगर आप कहरी कर रहे हैं तो उसे डस्पिन में ही डाले जोगनी वाटरफॉल के बेस पर जोगनी माता का टैंपल भी है इसलिए ये एक सेक्रेट साइट भी है और इसको शक्ती बीट भी कहा जाता है यहाँ पर चीकना चिलाना शोर मचाना एक दम मना है और यह याद दिलाने के लिए आपको वानिंग बोट्स रास्ते में मिलते रहेंगे तो यहाँ के रूल स्थो फॉलो ही करें 25 मिनट के ट्रैक के बाद हमें जोगनी वाटरफॉल की पहली जनलक मिली और देखने के बाद वहाँ पहुशने के लिए मन आतुर हो गया रास्ते में आपको छोटा जोगनी भी मिलेगा और काफी लोग यहीं से वापस भी चले जाते हैं पर हम रिक्रमेंट करेंगे कि आप मीन जोगनी वाटरफॉल तक ट्रैक पूरा करें यह वाटरफॉल आगे जाकर ब्यास सीवर में मिल जाता है चोटा जोगनी पार करने के बाद से ही आपको इस ट्रैक पर काफी सारी सीडियां मिलने लगेंगी जो आपको ठका देती हैं पर ट्रैक के खूप सूर्ती और ट्रैकिंग का चैलेंज आपको आगे बढ़ने का मोटिवेशन देता रहेगा तो आप लोग को कैसा लग रहा है अभी ट्रैकिंग करके? अच्छा लग रहा है पर ठक गए ठक गए? आप? अब यह रावन अदा गंटा हो गया है चलते हैं चल से में हाँ और आपको कैसा लगा है? अभी प्या अदा गंटा और रहो प्तो अब बट्चे थक जाएंगे पर यह हर जबे आगे बढ़ते गए और हमने ही थक कर एक ब्रेक लेने का सुछा अन्या थक गए? नहीं थक गए? थक गए अदम में? थक गए कि नहीं? नहीं आपके वैसे न आप यहां पर सीड़ियां बनी हुए न इनकी वैसे थोड़ सी प्राब्लम हो रही है काफी देर से इतनी सीड़ियां चल रही है तो आपर थोड़ सा रेस्ट कर रहे हैं 5-10 मिन का एक बेक उसके बाद फिर कॉंटिन्यू कर रहे हैं नहीं तो लोग तो थोड़ा थोड़ा चल रहे हैं बैट रहे हैं थोड़ा थोड़ा चल रहे हैं थोड़ा चल रहे हैं थोड़ा थोड़ा चल रहे हैं थोड़ा थोड़ा चल रहे हैं थोड़ा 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 चल रहे हैं थोड़ा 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 थोड आप देख सकते हैं कि ट्राफिक जाम लग गया है आगे एक वाटर स्ट्रीम है और साइट में खाई यहाँ पर ट्राक काफी नेरो है तो जल्द बाजी ना करें और अपनी बारी का इंतजार करें साथ ही पाउं सम्हाल कर और जमा कर रखें पूरा ट्राक इजी है पर लास्ट के 10-15 मिनिट या 25% ट्राक थोड़ा स्टीप और नेरो भी है यहाँ पर आगे छोटे बच्चे आपके साथ हैं तो उनका काफी ध्यान रखना पड़ेगा हम रिकमेंड नहीं करेंगे कि 10 साल से छोटे बच्चे या फिर बड़े बुज़ुर्ट इस ट्राक को करें फाइनली चलते चलते हमें अपनी मंसिल सामने ही नजर आने लगी इस ट्राक में हमें देड़ गंटे के अरांग लगा और जोगनी वाटरफॉल के साथ ही यहाँ के नजारों को देखने के बाद सारी थकान दूर हो गई पाने के फुने आधक आ रही है दब लगए है त्ल मर्व हें पानी में जाना है पानी में जाना है एपके चुआ हों कहते हैं जितना स्ट्रागल आप कहीं पहुशने में करते हैं आपकी मंजिल भी उतनी ही खूबसूरत होती है और यहाँ पहुचने के लिए हमने सफर और मंजिल दोनों को इंजॉई किया तो अगर आपको यह सफर और मंजिल अच्छी लगी तो प्लीज कांसिडर सब्सक्राइबिंग दे चैनल लाइक और शेयर दे वीडियो फिर मिलते हैं आपसे जल्दी ही एक और नए सफर और नए मंजिल के साथ Stay safe, stay healthy Thanks for watching and subscribe करके जाना